आप यह देखें, E की बार X, 1 प्लस X, D X, Cos X, E X, Z हो जाएगा, देखो, अब Z किसको मानेगा, डारेक्स का इंडिगरेशन करना है, तो एंगिल को मान लेते हैं, या भिर अगर किसी चीज के उपर पावर हो, इसको मान लो, ठीक है, यह जब हम इसका डिफरेंशन लेंगे, त तो derivative का formula लग जाएगा, X, hazardous E की बार X का derivative, E की बार X, E की बार X, X का derivative 1, तो यह हमारा DZ हो गया, चाहो तो E की बार X कामल ले लो, अब सवाल यह बैदा होता है, इसा मैंने क्यों गया, भाई, यह मैंने इसलिए किया है, कि अब यह पूरी टर्म की जगा, यहाँ DZ आ गया, और यहाँ Z आ गया, कॉस Z, उपर जा के हो गया सेक Z, अब सेक Z के integration के दू फर्मूले होते हैं, एक होता है, LN सेक Z प्लस 10Z प्लस C, एक होता है, LN 10 5 by 4, प्लस Z अपॉन 2 प्लस C, तो Z की जगा क्या करो यार, Z के लिए उपुट कर तो जो हमने सपोस किया था ना, XE की बार X, XE की बार X, आप बोलोगे के सर, इन दोनों में से किस फॉम में, यह, यह साल बहुत बार आए, एक बार पेपर में आया था, तो से यह उप्शन दिया था, एक बार यह दिया था, एक बार दोनों दिये था, और अंसर था बहुत एन,